दोस्तो भारत वर्ष का इंडिया नाम इंडस रीवर यानि सिंधु नदी से लिया गया था सिंधु हटी सबिता दुनिया की सबसे पुरानी सबिता इसलिए भारत दुनिया की सबसे पुरानी सबसे उन्नत और सतत सबिता है दोस्तों कि आपको मालूम है कि अमेरिका और चीन के बाद भारत विश्व में तीसरा ऐसा देश है जिसके पास सबसे बड़ी सक्रिय सेना है दोस्तों पढ़ाई के मामले में अगर देखा जाए तो भारत ही सबसे आगे है क्योंकि यहीं वज़ा है कि भारत में इस्थे तच्छिला विश्व विश्व विद्याले दुनिया का सबसे पहला विश्व विद्याले है जिसकी स्थापना लगबख साथ सो ईसा पूर्फ की अब चूकि भारत वासी प्राचीन यूप से ही पढ़ाई में उस्ताद रहे हैं यही कारण है कि लखनों का सिटी मॉन्टेसरी स्कूल भारत में चात्रों के मामले में दुनिया का सबसे वड़ा स्कूल है यहां लगबख 45,000 से अधिक चात्र पढ़ने आते हैं चूकि यही वज़ा है कि भारत सूपर कंप्यूटर बनाने में अमेरिका और जापान के बाद तीसरे स्थान पर आता है वैसे तो आजकर लोग अपनी अपनी बातों को जादातर ओनलाइन ही भेचते हैं जैसे कॉल मैसेज वीडियो कॉल के जरीए लेकिन बावजूद इसके भारत के प दोस्तों कुम्ब के मेले के बारे में आपने अक्सर सुना ही होगा हर बारा वर्ष के बाद कुम्ब का मेला भारत में होता है और दुनिया में लोगों का सबसे बड़ा जमावड़ा यहां ही लगता है साल 2011 में इस कुम्ब के मेले में इतने लोगी खटा हुए थे कि इस भी 57 लाख मान भी एगंटे लगे थे और इस पूल का भार पचास हजार आफ्री की हातियों के बराबर और यही है आधुनिक मानव कला का पेजोर नमोना और अन्त में बात करेंगे भारत के बहतरीन अविशकारों के बारे में जैसे की शेतरंज, बटन, रूलर, शैंपू, जीरो नमबर, पाई की वैलियो, त्रकोल मिती, भीजगड़ित, कलन, मोतिया बिन, सर्जरी, लास्टिक सर्जरी आधी का अविशकार भारत में ही हुआ था तो दोस्तों ये रहे आपके दस अमेजिंग फैक्ट भारत के बारे में अगर आपको मेरी वीडियो जरा सी भी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में जरूर बताए कि आप इन फैक्ट्स में से कौन सा फैक्ट जानते थे और चैनल को सब अर्म दर आस्ट्रेलिया की कुल आबादी के बराबर है और कई अन्य देशों की जनसंक्या से अधेक है